दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों, आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही ज़रूरत है। हेलो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज़ में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को ज़रूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुँचती रहे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 में मायावती के पूर्व सहयोगियों का दावा, तेईस मई के बाद बीजेपी में शामिल हो जाएँगी बीएसपी प्रमुख मायावती। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 की सरगर्मियों के बीच मायावती के पूर्व सहयोगियों का बड़ा ऐलान सामने आया है। वर्तमान में कांग्रेस नेता और उत्तर प्रदेश के बसपा सरकार में मंत्री रहे नसीमुद्दीन सिद्दीकी ने दावा किया है कि 23 मई के बाद मायावती भाजपा में शामिल हो जाएँगी। कांग्रेस नेता सिद्दीकी ने कहा है कि बसपा सुप्रीमो मायावती के प्रधानमंत्री पद की दावेदारी को लेकर के मीडिया में चल रही खबरों को आश्चर्य बताया। उन्होंने कहा है कि बसपा के सहयोगी दल सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव और राष्ट्रीय लोकदल के कभी भी यह स्पष्ट रूप से नहीं कहा है कि मायावती के प्रधानमंत्री पद की दावेदारी का समर्थन करते हैं। अखिलेश यादव ने कहा है कि अगला प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से ही बनेगा, तब ऐसे में मायावती के प्रधानमंत्री बनने का सवाल ही नहीं उठता है। उन्होंने दावा किया है कि 23 मई के बाद बसपा सुप्रीमो मायावती बीजेपी में शामिल हो जाएँगी। उन्होंने कहा है कि मायावती पहले ही बीजेपी में शामिल हो चुकी होती है तथा बीजेपी को अपना वोट ट्रांसफर कर चुकी होती। मायावती पर इस तरह के दबाव बनाएगा कि वह बीजेपी का हिस्सा बन जाए। जब मायावती भाजपा में शामिल हो जाएँगी तो सपा के सामने देश और प्रदेश हित के कांग्रेस के साथ आने के लिए सिवाय और कोई दूसरा विकल्प नहीं हो पाएगा। सिद्दीकी ने कहा है कि राजनीति में कुछ भी असंभव नहीं होता है। वे पिछले 33 वर्ष से मायावती को जानते हैं, जितना वह उनको जानते हैं उतना मायावती स्वयं को भी नहीं जानती हैं। वे आज मायावती का सम्मान करते हैं। उन्होंने एक सवाल के जवाब में बसपा में पुनः शामिल होने की संभावना से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा है कि वे कांग्रेस में है और मौत के समय तक यहीं रहेंगे। उन्होंने दावा किया है कि लोकसभा चुनाव के बाद कांग्रेस की सरकार बनेगी तथा राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनेंगे। उन्होंने यह भी कहा है कि देश के अधिकांश लोग मोदी को प्रधानमंत्री के रूप में नहीं देखना चाहते हैं। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, चीन सामानों का उपयोग खत्म करने के लिए भारत को अपनाना होगा जैक मा का नौ सौ छियानवे फॉर्मूला। जी हां दोस्तों, भारत कई बार चीन को पीछे छोड़ने और चीनी सामानों के बहिष्कार करने की बात करता है, लेकिन क्या भारत ऐसा करने में सच में सक्षम हो पाएगा? चीनी मीडिया हमेशा भारत को चीन के मैन्युफैक्चरिंग पावर के सामने कमजोर बताती है। चीनी मीडिया का अखबार ग्लोबल टाइम ने भारत को चीन के व्यापार करने के लिए कड़ी मेहनत करने की नसीहत ने डाली है। चीन के सबसे अमीर व्यक्ति अलीबाबा के फाउंडेशन जैक मा के हालिया सुझाव बताया है कि और कहा है कि भारत को सप्ताह में छह दिन नौ बजे सुबह से लेकर के नौ बजे शाम तक काम करने की संस्कृति अपनानी होगी। जैक मा का नौ सौ छियानवे फॉर्मूला बताता है कि जिसकी कड़ी आलोचना की है। चीनी अखबार में कहा है कि भारत का अकुशल विनिर्माण क्षेत्र सुनिश्चित करेगा कि वह चीन के बराबरी नहीं कर पाएगा। इस कारण से चीन सामानों का प्रतिबंध लगाने की भारत की कोशिश भी बेकार जाएगी। आपको बता दें कि भारत नौ अपना करके अपना कारोबार माहौल सुधार सकता है। ग्लोबल टाइम के मुताबिक भारत अब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में चीन से मुकाबला करना चाहता है तो उसे नौ सौ छियानवे फॉर्मूले को गंभीरता से अपनाना होगा। इसमें कहा गया है कि भारत नौ सौ छियानवे अपना करके अपना कारोबारी माहौल सुधार सकता है, विदेशी निवेशक आकर्षित कर सकता है और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में प्रतिस्पर्धा की क्षमता बढ़ा सकता है। अखबार में कहा गया है कि चीनी सामानों पर भारतीय प्रतिबंध से कोई चिंता की वजह नहीं है, लेकिन लेख कहता है कि भारत का मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर चीन से मुकाबले में बिल्कुल ही योग्य नहीं है। चीन रोजमर्रा के अच्छे सामान कम कीमत पर उपलब्ध कराने में सक्षम है, लेकिन भारत में यह सक्षम नहीं है। जी हां दोस्तों, चीन का कहना है कि कुछ लोगों को लगता है कि मोदी के चतुराई से भारत में चीनी सामानों के बहिष्कार की मांग पर सहमति जताई, लेकिन हमें ऐसा नहीं लगता। मोदी आखिर लोगों को सूझबूझ पर भरोसा क्यों क्योंकि बहिष्कार का अभियान असफल ही होगा, इसीलिए भारतीय दोबारा चीनी सामानों का रुख ही करेंगे। ग्लोबल टाइम का दावा है कि भारतीयों को राष्ट्रवाद का भूत लंबे समय तक चढ़ नहीं सकता है। कुछ लोग कुछ वक्त तक चीनी सामानों का बहिष्कार कर सकते हैं, लेकिन आखिरी समय में उन्हें कम कीमत पर चीनी सामानों को खरीदना ही पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, भारत अब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को दुनिया के अग्रणी देशों की लिस्ट में ऊपर बढ़ाना चाहता है, तो चीन इसे सबक लेगा। लेख में कहा गया है कि इस उपलब्धि का श्रेय चीनी कर्मचारियों के कठिन परिश्रम और कुछ रिसर्च और डेवलपमेंट में लगे लोगों तथा ऑपरेटर्स से होता है। ग्लोबल टाइम के मुताबिक नौ सौ छियानवे शेड्यूल चीन में आम बात है। कई चीनी कारोबारी इसे अपनाया हो और यहाँ भारत से अरबपति ज्यादा से ज्यादा घंटे काम करते हैं। आर्टिकल में कहा गया है कि लेकिन भारत में विदेशी निवेशक अतुल्य तुलनात्मक तौर पर कम कामकाजी घंटे और स्थानीय कामगारों को बहुत ज्यादा सामाजिक कल्याण का लाभ देने की शिकायत करते हैं। इस आर्टिकल में कहा गया कि भारत को इस सांस्कृतिक और नौ सौ छियानवे जैसे फॉर्मूले में बदलनी होगी ताकि चीनी सामानों को टक्कर देते योग्य उत्पादन की उम्मीद बढ़ाई जा सके। ग्लोबल टाइम इस लेख में आखिरी में कहता है कि भारत के आगे कठिन चुनौती मुंह बाकर के खड़ी हुई है और नौ सौ छियानवे शेड्यूल और कठिन परिश्रम करने के जुनून के बिना भारत चीन के मुकाबले नहीं कर सकता। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, फेसबुक यूजर हो जाए सावधान, ऐसा बंद हो सकता है आपका अकाउंट, फिर कभी नहीं चालू हो पाएगा। जी हाँ दोस्तों, फेसबुक यूजर्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। अगर आप फेसबुक पर लाइव स्ट्रीमिंग का इस्तेमाल हिंसा के लिए करते हैं तो आपका अकाउंट हमेशा के लिए प्रतिबंधित हो जाएगा। इसके अलावा आप कभी भी अपने अकाउंट का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। न्यूजीलैंड के क्राइस्टचर्च में हुई हिंसा के लाइव स्ट्रीमिंग के बाद फेसबुक ने बड़ा फैसला लेते हुए कहा है कि लाइव स्ट्रीमिंग का इस्तेमाल अगर कोई वीडियो में हिंसा के लिए करता है तो उसे अकाउंट हमेशा के लिए बंद किया जाएगा। फेसबुक के पीवी गाय, गाय रोसेन के अनुसार जिस लोगों के तय नियम तोड़े हैं उस पर फेसबुक लाइव स्ट्रीमिंग फीचर का इस्तेमाल करने पर प्रतिबंध लगा दिया है। आपको बता दें कि फेसबुक पर नफरत रोकने के लिए कंपनी वन स्ट्राइक पॉलिसी ला रही है। इसे लागू होने के बाद अगर कोई यूजर्स इसके शर्त का उल्लंघन करता है तो उसका अकाउंट पर रोक लगा दिया जाएगा। गाय रोसेन ने बताया है कि क्राइस्टचर्च के आतंकी हमले को फेसबुक पर लाइव स्ट्रीमिंग के साथ चलाया गया था। वहीं इस वीडियो को कई यूजर्स ने भी शेयर किया था। इस वीडियो को फेसबुक के यूजर्स की वॉल के डिलीट भी कर दिया है। हालांकि कई यूजर्स को एडिटिंग वीडियो भी शेयर किया था। ये वीडियो हमारे लिए चुनौती है।
गाय रोसे ने बताया है कि अगर कोई यूजर्स किसी आतंकी संगठन के बयान का लिंक भी साझा करता है तो ये सभी लाइव स्ट्रीमिंग पॉलिसी के खिलाफ है। ऐसे में उसका अकाउंट हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान की बहादुरी के बाद बदल दिया पूरे यूनिट का नाम। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान में जाकर के बहादुरी दिखाने वाले विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान की बहादुरी के कारनामे ने उनकी यूनिट की पहचान ही बदल दी। इक्यावनवीं स्क्वाड्रन में तैनात सभी बाइसन जेट्स के पायलट सी सूट यानी कि यूनिफॉर्म पर फाल्कन स्लेपर्स के नाम से बिल्ला लगा रहे हैं, जो अब इस यूनिट का नाम भी हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस बैच का फाल्कन स्टेपर्स लिखा हुआ है। इसके साथ ही इसमें पाकिस्तान के एफ सिक्सटीन विमान को भारतीय फाइटर प्लेन गिराते हुए नजर आ रहा है। इसके अलावा अभिनंदन वर्धमान का यूनिट को आर्मन डॉगर्स भी बता रहे हैं, इसीलिए क्योंकि मिग 21 के सवार अभिनंदन वर्धमान ने पाकिस्तानी विमान एफ सिक्सटीन से लेकर के चार पांच एम राम मिसाइल छोड़ी मिग 21 के इन सभी को डॉग दे दिया था। अभी तक MiG 21 Bison fighter jet वाली एक स्क्वाड्रन को स्क्वाड आर्म के नाम से जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि बालाकोट में भारत के एयर स्ट्राइक से बौखलाए पाकिस्तान ने 27 फरवरी की सुबह पहले ही एफ सिक्सटीन फाल्कन जेट सत्रह और मिराज लड़ाकू विमानों से भारत के सैन्य ठिकानों पर हमला करने की कोशिश की थी, जिसके बाद भारतीय वायुसेना के सुखोई बाइसन और मिराज लड़ाकू विमान के नाकाम कर दिया। इस दौरान विंग कमांडर अभिनंदन ने पाकिस्तान के एफ सिक्सटीन फाइटर जेट को मार गिराया था, लेकिन अभिनंदन वर्तमान को सीमा में पहुंच गए थे और उनका मिग 21 भी क्रैश हो गया था। उन्होंने पाकिस्तान सेना में बंधक बना लिए गए, हालांकि उसके बाद उन्हें छोड़ दिया गया था। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है कोलकाता हिंसा पर इलेक्शन कमीशन ने की ममता बनर्जी के दो अफसरों की छुट्टी। जी हाँ दोस्तों, पश्चिम बंगाल में बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह के रोड शो के दौरान हुई हिंसा पर चुनाव आयोग ने सख्त कदम उठाए हैं। चुनाव आयोग ने बंगाल में आज रात 10 बजे से तक चुनाव प्रचार पर रोक लगा दी है। इसके अलावा आयोग ने पश्चिम बंगाल के प्रधान सचिव अत्रि भट्टाचार्य और सीआईईडी के अतिरिक्त महानिदेशक राजीव कुमार को उनके पद से हटाने का आदेश दे दिया है। उधर चुनाव आयोग के सख्त कार्रवाई करने पर ममता बनर्जी भड़क चुकी हैं। उन्होंने कहा है कि बीजेपी के निर्देश पर चुनाव आयोग ने यह फैसला लिया है। राजीव कुमार वहीं पुलिस अफसर हैं, तो इससे पहले कोलकाता पुलिस कमिश्नर थे, जिनके घर पर सीबीआई ने छापा मारा था। चुनाव आयोग ने उन्हें फौरन केंद्रीय गृह मंत्रालय में हाजिर होने को कहा है। चुनाव आयोग ने सोशल मीडिया पर वीडियो डालने पर भी पाबंदी लगा दी है। राज्य में 19 मई को 9 सीटों पर वोट डाले जाएंगे। उससे पहले ही चुनाव आयोग ने बड़ी कार्रवाई की है। आखिरी राउंड में जो चुनाव आयोग परसों यानी कि 17 मई को शाम 5 बजे खत्म होना था, लेकिन वो कल यानी कि 16 मई को रात 10 बजे खत्म हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद किसी तरीके के सार्वजनिक प्रचार की अनुमति नहीं होगी। बंगाल के हालत को देखते हुए चुनाव आयोग का सबसे बड़ा एक्शन है, जिसके बारे में पहले कभी नहीं सुना गया है। कहीं पर इस तरीके के हालात बन जाए कि हिंसा को रोकने के लिए चुनाव प्रचार पहले खत्म करना पड़ जाए, लेकिन चुनाव आयोग के इस फैसले के बीच सबसे बड़ा झटका पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को लगा है, क्योंकि उनके कुछ बड़े अफसर का चुनाव आयोग से एक्शन ले लिया है।
उधर ईश्वरचंद विद्यासागर की मूर्ति खंडित होने पर आयोग ने सख्त नाराजगी जताई है। चुनाव आयोग ने कहा है कि इस प्रचार की हिंसा फिर से हुई और सख्त कदम जरूर उठाए जाएंगे। राज्य में नौ सीटों पर प्रचार की आधिकारिक शुक्रवार शाम पांच बजे तक होगी, लेकिन आयोग के एक दिन पहले ही इसे खत्म कर दिया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है जम्मू कश्मीर से। पुलवामा के दालीपोरा में मुठभेड़, तीन आतंकी ढेर, एक जवान शहीद। जी हां दोस्तों, जम्मू कश्मीर के पुलवामा में आज सुबह से ही सुरक्षा बल और आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ जारी है। पुलवामा के दालीपोरा में जारी मुठभेड़ में अब तक तीन आतंकवादी ढेर होने की खबर सामने आ रही है। वहीं सेना का एक जवान शहीद है। जी हां दोस्तों, अभी तक वहां के एक नागरिक की घायल होने की संभावना बताई जा रही है। अभी भी एक घर में आतंकी छिपे होने की आशंका है। प्राप्त जानकारी के अनुसार सुरक्षा बलों की तलाशी अभियान शुरू कर दी है, लेकिन अभी तक आतंकवादी का शव बरामद नहीं हो सका है। इस बीच गड़बड़ी का आशंका देखते हुए कर्फ्यू भी लगा दिया गया है और इलाके में नेटवर्क की सुविधाएं भी बंद कर दी गई है।